नवस्ते दोस्तों वीडियो में आपका फिर से स्वागत है अगर आप लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोगा मेरे चैनल में स्वागत है और मैं फ्रीकुंडी रीडिंग प्रोवाइट करता हूं आपके दो सवालों के जवाब देने की कोशिश करता मेरे दिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने अपना नंबर जिस पर वट्साइब कर सकते हैं अपने डीटेल्स अगर आप भी अपनी फ्रीकुंडी रीडिंग करवाना चाहते हैं तो अपना डेट आप टाइम प्लेस अपना नाम अपने दो सवाल और चैनल सब्सक्राइब कर किमेर जो राउंड अगला जो शूरू हो रहा है वह 30 अगस तक का है 3 अगस से फहले पहले हैं अगर आपको भी अपनी फ्रीकुंडी रीडिंग करानी है और जिनकी नहीं हूई है तो प्रेकुंडी रीडिंग करानी है हूं लिखे मुझे forward कर दीजेगा बैरहाल अभी मैं जो कुल्ली रीट करने वाला हूं हमांगशु जी की है हमांगशु जी की age 43 प्लस है हमांगशु जी की age 43 प्लस है और उनकी केतु की महादशा चल रही है at presently जो 2023 केतु जो शुरू हुआ है 2023-22 के आसपा शुरू हुआ है और 2023 तक केतु के अंतरदशा थी और आप शुक्र के अंतरदशा चल रहे है केतु के अंदर जो 2024 के चटे महीने जून तक चलेगी तो अब बात ही आती हमांगशु जी ने मुझसे दो सवाल पूछे पहली बात हमांगशु जी कैसे हैं आप आपकी कुंडली बहुत स्ट्रॉंग लेकिन टाइम थोड़ा सा बारी चल रहा है तो आई होब आप ठीक है आपका हेल्थ वगेरा सब ठीक है और अगर है तो अपने हेल्थ पर ध्यान रखिएगा केतु की महादशा चल आपने पूछा जी केतु की महादशा का एफेक्ट कैसा रहेगा और क्या बिजनेस स्टार में बैठा यह आपने देखा ही है अब आपका सवाल यह है जी केतु की महादशा कैसे चलेगी आपके केतु की महादशा चलने से पहले मरकरी की बुद्ध की महादशा चली थी बुद्ध यहाँ पे दूसरे घर में बैठा हुआ है इस जगा पे सूर्य के साथ में और शुक आपने कमाया है जो भी कुछ किया चाहिए आपने work किया है अपने business किया है या आपको जो भी convenience मिली है सब कुछ आपके अपने personal घर से मिली होगी आपके ancestral property से आपको मदद मिली होगी या आपने बना ली होगी अपने fixed asset अपनी मेहनत करके अब बात यह आती है जी कि आपका at presently केतू की जो महादसा चल रही है उस पर केतू पर पहले द्रिष्टी कौन दे रहा है केतू पहले रहू द्रिष्टी दे रहा है गुरू द्रिष्टी दे रहा है और शनी द्रिष्टी दे रहा है अपनी सात्वी द्रिष्टी दे रहा है यहाँ पर अगर कोई planet देखे तो इ साथवी दिश्टी मंगल की, साथवी दिश्टी शनी की, साथवी दिश्टी गुरू की, साथवी दिश्टी राहू की, केतु की दिश्टी कहा पर जा रही है, केतु की पांचवी दिश्टी, एक, दो, तीन, चार, पांच, करम पर, दूसरी दिश्टी जा रही है, साथवे घ अब कैसे complication create कई देखेंगे दो आपके शनी में बैठा हुआ है like this this virus-related disease या one उससे आपको problem देता रहेगा केतों हहां पैठा हुआ आपकी जो एज हैना हमांशुू जी आप 43 अपकी अपकी लाइफ के बोलते है इक start होता है मध्यान्त होता है उत्तराद होता है तो अब मध्यान्त के हैं और उत्रात के स्टार्टिंग पे हैं तो अगर आपकी एज को तीन सेक्टर में बाटिये जाए तो at presently आप अपने middles के end पे जा रहे हैं और अपने last stage अपने एज के जो एक last जो हम बोलते हैं जी की बच्पन जवानी और बुड़ापा तो अपने old age की तरफ जा रहे हैं I hope आप मेरी बातों को mind नहीं कर रहे होंगे I am really sorry अगर आप मेरी बात को mind कर रहे हो तो लेकिन ये सच्चाई है मेरी नजर और मेरी डिस्टी कौन से ये सच्चाई है कि आप अपने middle age से old age की तरफ जा रहे हैं इस टाइम पर के तू आपको काफी जादा effect करता है क्योंकि इस टाइम पर इंसान एक तरीके सा subtle होता है और अपने age के उपर आगे जाने अपने जो old age के बारे में इंसान यह सोचता है कि अब मैं अपनी जिंदेगी अच्छे से काटू लेकिन यहां पर क्या है जिकि बच्पन से ही आपको अच्छा benefit और अच्छा growth मिला है तो के तो यहां पर थोड़ा सा आपको यहां पर कुछ सिखाने की कोशिश कर रहा है पहली चीज तो आपको यह सिखाएगा कि आपको अपने health पर ध्यान रहना चाहिए अभी तक आपने health पर ध्यान उतना नहीं भी दिया हो अगर दिया हो तो अभी और देने की ज़रुवत पढ़े हैं दूसरा आपने अभी तक जो भी business यह अपना काम क्या हो अपने हो सकता अपने birthplace से बाहर क्या हो और आपको growth मिली हो अब केतु आप पर complications create कर रहा होगा और आपकी fix asset पर भी complications create कर रहा है क्योंकि दोनों घरों पर केतु की दिश्टी पढ़ रही है जॉब तो आप करेंगे नहीं क्योंकि जॉब का अगर अगर आप कर भी रहे है तो उसमें भी difficulties आ रही होगी और हो सकता आपका मन कर रहा हो कि उसको छोड़ देने का शुक्र सात्वे घर पे बैठा हुआ है शुक्र की अभी अंतरदशा चल रहे है तो fix asset को शुक्र सम्हाओ बचाने की कोशिश करेगा और शुक्र बचा लेगा अगर आप समझदारी से क काम करेंगे तो शुक्र बचा लेगा लेकिन आगे आने वाले महादशा अंतरदशाओं में हो सकता आपको problem है तो पहली दिक्कत क्या है महादशा में आने की हो सकता है जी कि आप loan लेने की सोचे loan मत लीजे कोई भी loan मत लीजे अगर को expenses हो रहा है अपने आपकी health पे हो रहा उसको जितना हो सके उतना minimum करने की कोशिश करें वो minimum आप तभी कर पाएंगे जब आप अपनी health को लेके ध्यान रखेंगे अपने आसपड़ोस के लोगों के अपने personal relatives अपने personal life के जो भी लोग important है उनके बारव में सोचके चलेंगे उनके health को लेके सोचके चलेंगे तो भी टाइम अच्छा नहीं है अब बात यह आती है कि के तू इसके लावा क्या effect देगा के तू यहां पर बैटके आपको अपनी सोच पर दो बार तीन बार सोचने को मजबूर करेगा और अगर आप नहीं सोचेंगे तो आप कोई भी decision लेंगे तो वहां पर आपको problem देगा के पड़ यह तो कोशिष अच्छा ही रहेंगा टिकल लेकि निकलने के कोशिष रहेंगे लेकिन इतनी आसानी से नहीं निकलेंगे क्योंकि श्रैटन भी यहां पर 5 पांच वे घर में पैठा हुआ है बारवे घर में बैठा है अब सूर्य की राशी में बैठा हुआ हाला कि सूर्य शक्ति काफ़ी अच्छा पोर्जीशन में बैठा हुआ है, शुक्र के साथ अच्छा रिलेशन नहीं भी हुआ तो क्या हूआ पंचमे शो के बारवे घर में बैठा हुआ है और छटे शो के बारवे घर में बैठा हुआ है तो पंचम का मालिकों के शनी कोई negative असर नहीं देने की कोशिश करेगा उल्टा आपको अपनी litigation या आपके matters को निकानने की कोशिश करेगा अगर कोई lawsuit है तो अगर आपको lawsuit है अग जो चीज नहीं मिलने की भी चांसे सो हो मिलने के हो सकते हैं अब बात या आती है कि केतू यहां पर बैठ हुए बिजनेस को आपको मैंने यह चीज बता दी कि केतू के एफेक्ट क्या रहेंगे एक तो लोन मत लीजेगा लोन लेंगे तो उसकी लाइबिल्टी लाउसुट की हेल्थ को लेके डिक्कत हो सकती है पार्टनर को हेल्थ के लिए कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है तो इन सब चीजों को अपना सथ ध्यान में रखे चलिएगा महादशा में केतू आपको यह एफेक्ट्स देगा और एक्सपेंस बढ़ा देगा आपका हॉस्पेंस बाहर कोई बिजनेस या कुछ भी कर रहे है तो उस पे एक्सपेंस बढ़ जाएगा और आपके अपने फिक्स असेट भी बेचने के हालात हो सकते है अगर आप सावदानी से नहीं चले तो यह केतू के असर रहेंगे अब बताते हैं केतू में बिजनेस क्या कर सकते है केतू देखिए शनी के घर में बैठा है शनी के ग्यारवी राशी में बैठा हुआ है ग्यारवा राशी क्या होता है विशेश का राशी होता है और एक और तरीके देखा जाए तो कुम राशी कल्यान का राशी होता है वेलफेर का राशी होता है अगर आप देखे तो वेलफेर करने वाले लो loan दिलाने की मदद करें या आप किसी को पैसा दिलाने की मदद करें जो आपको genuine लगया आप अपना पैसा मत किसी को दीजेगा लेकिन हो सकता है अगर आप किसी business पे हो जिसमें आप या आप किसी business को start करें या आप किसी consultation को start करें जिसमें आप किसी को help करने की कोशिश करें उन को उनकी प्रॉब्लेम से निकालनी कोशिश करें और उससे आपको कुछ बेनेफिट वो देखे जाए तो अच्छा रहेगा दूसरा पॉइंट वो यह रहेगा जिक अगर आप किसी को टीच करने आपकी जितनी भी अभी तक की लाइफ के एक्सपेरियंस रही है उसमें अगर आप उसको डेफ्ट में जाके उसकी यूस पे लें और उसको दुनिया को या आसपास के लोगों को या उसको अजन बिजनेश पकड़े और दूसरों को वेलफेर करें अपनी नौलेज को अपनी नौलेज के दुरू चाया वो आपकी नौलेज बिजनेस से रिलेटेड तो अगर आपको अगर ऐसी किसी चीज का नौलेज है तो आप उस नौलेज का इस्तेमाल कर सकते हैं उससे कंसल्टेंसी कर सकते हैं या आजन टीचर आप इस्तेमाल करिए तो आपके लिए बैता रहेगा क्यों कि तूँ यहां पर बैठा हुआ ऐसी ही पोजिशनिंग मना र है ऐसे चीज़ों में करेंगे तो केतु आपको अच्छा फल देगा यहां पर बैठा हुआ सिक्स हाउस में बैठा हुआ केतु आपको करेंजे सिम्मत वाला बनाएगा और आपको काफी चीज़े गंभीर तोर से आपको सोचने की शक्ती भी देगा लेकिन साइमल्टेनेसली आपको वेलफेर को करने के लिए मजबूर कर रहा है यहां पर तो आपको जो भी काम आप बिजनेस करें तो उसमें वेलफेर पॉइंट ओव यू को देखके चलिएगा लोगों को होँ आज आप अपना काम पर ध्यान दीजे मुझे अभी जो बेनेफिट आपको पहले मिले है वो बेनेफिट को अगर आप रोक के रखना चाहते हैं अगर फ्यूचर को देखें तो अगर यह देख बोलूं कि अगर आप आज अपने आपको सटल करना चाहते हैं तो यह के तो आपको disrupt करेगा लेकिन जो चीज आपके पास है उस चीज को अगर आप सेफ करना चाहते हैं या उस चीज से आप अपने आपको अपने आप से रिलेट रखना चाहते हैं क्योंकि के तो यहाँ पर उन सब चीजों को दूर करने की कोशिश करेगा जो भी convenience से उसको दूर करन का कोशिश करना पड़े कोई भी काम आगर मैंने आपको प्रोफेशन पूचा नहीं था लेकिन कोई भी काम जो आप दूसरों के convenience से दूसरों को help करने के लिए करेंगे उससे आपको अपने future को safe करने में ज्यादा अच्छा रहेगा और अगर 7 साल यह आप अच्छे से कर ल प्लेस से दूर आपके settlement रहा तो सूरे फिर से आपको वहाँ पर लाके खड़ा कर देगा लेकिन इस केतु के समय को आपको ऐसे ही काटना पड़ेगा थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी welfare करना पड़ेगा तब ही आप stable रहेंगे loan बिलकुल मत लीजेगा liability बिलकुल म किलाईए और जो जो important और भी जो केतु के हाँ 11 घर में बैठा है तो शनी के उपाय जरूर करिए शनी से related जो जो उपाय है शनी कोई भी शनी वार या मंगल वार को जाके थोड़ा सा आप oil जो सरसो का तेल है वो मंदिर में के बाहर जो लोग है उनको आप दे सकते है as an donation या आप क्या बोलते हैं कुछ भी oil related चीज़े जो जिनको चाहिए उनको provide कर सकते हैं जैसे auto mobile sector में जिनको जो काम करते हैं उनको oil से related काम करना होता है तो उनको सकता है थोड़ा मदद कर पाए वहाला कि उतना दूर मत जाहिएगा कोशिश यही करिए कि मंदिर के बाहर या जो ग उठाने वाले होंगे लेकिन जो आपकी नीचे काम नहीं करते तो society के लिए काम करें उनको मदद करने की कोशिश करें उनको help करने की कोशिश करिए केतु की महादशा आपको उसमें अच्छा फल देगी तो यह ता मेरा analysis हिमांग्शु जी अपने health का अपने assets का ध्यान रख अभी केतु आपको complication दे सबता है थैंक यू